श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। भगवान भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। इसी के साथ पूज्य पंडित pradeep Mishra ji द्वारा बताया गया ये महा उपाय, जिस भी व्यक्ति को सांस में परेशानी है, दमा है, सांस लेने में दिक्कत जाती है, तो श्वास संबंधी जो भी परेशानी है उसके लिए अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। इस उपाय को पूज्य पंडित pradeep Mishra ji ने बताया था। तो उपाय बताने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी, जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में, ताकि जो भी उपाय मैं आपको बताऊं वो आप जल्दी से जल्दी पा सको और अपने जीवन में उनको अपना सको। और उपाय अच्छे लगते हों तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में भी शेयर कर दीजिए। आज का जो उपाय है वो मंगलवार के दिन आपको करना है, यानी आज के दिन। और आपको पता है कि मंगलवार जो दिन रहता है वो भगवान हनुमान जी का होता है और भगवान हनुमान जी जो हैं वो संकट मोचन, हर तरह के संकट को दूर करते हैं। तो इस उपाय को आपको कैसे करना है, आपको लेना है पीला चंदन। पीला चंदन लेके इस तरह से आप पीला चंदन लीजिएगा, पाउडर नहीं लेना है, पीला चंदन इस तरह से लेना है। और उसके बाद आपको लेना है गुलाब जल, या गुलाब जल नहीं है तो गुलाब की पत्तियाँ ले सकते हैं या इत्र ले सकते हैं। और इन्हीं के साथ में तीनों में से कोई सी भी एक चीज़ लेके आप जो पीला चंदन लिया है उसको आप घीस लीजिए, घीस के उसका पेस्ट तैयार कर लीजिए। पेस्ट तैयार करने के बाद इसे एक कटोरी में ले लीजिए और भगवान शिव के मंदिर में जाने से पहले आपको जाना है बेलपत्री के पेड़ के नीचे। बेलपत्री का पेड़ जहाँ है वहाँ जाकर आपको पीले चंदन का जो पेस्ट तैयार करा है इससे आपको त्रिपुंड बनाना है। और उसके पश्चात बेलपत्री के ऊपर त्रिपुंड बनाने के बाद आपको जाना है शिव जी के मंदिर में और शिव मंदिर जाकर वहाँ पर आपको शिवलिंग पर त्रिपुंड बनाना है। और जिस उंगली से आपने बेलपत्री के पेड़ पर त्रिपुंड बनाया था उसी उंगली से आपको शिवलिंग पर त्रिपुंड बनाना है। उसके पश्चात आपको आ जाना है घर पर। घर पर आने के बाद जिस भी व्यक्ति को बीमारी है या सांस फूलने की परेशानी है, सांस लेने में दिक्कत जाती है, दमा की परेशानी है, उसके छाती पर यानी कि आपको पेट के ऊपर जो हिस्सा रहता है, छाती रहती है, वक्ष रहता है, वहाँ पर आपको त्रिपुंड बनाना है। उसी उंगली से आपको त्रिपुंड बनाना है। और उसके पश्चात जो कंठ है वहाँ पर आपको त्रिपुंड बनाना है। अगर इस उपाय को जिस व्यक्ति को रोग है, जिस व्यक्ति को परेशानी है वो करता है तो बहुत ही अच्छा इसका हमको शुभ फल प्राप्त होता है। लेकिन अगर नहीं कर पा रहा है वो व्यक्ति तो आप खुद भी कर सकते हैं। और इस उपाय को करने के पश्चात कम से कम आप इसको आठ दस दिन तक करिए। आप खुद उनकी जो तबीयत है, उनको जो सांस लेने की परेशानी है, दमा है, श्वास संबंधित जो भी परेशानी है वो धीरे धीरे करके ठीक होने लगती है। किसी भी उपाय को हम कम से कम वन वीक तक करते हैं तो उसका असर हमें अवश्य देखने को मिलता है, क्योंकि दवाई गोली भी हम लेते हैं तो कम से कम पाँच दिन की, तीन दिन की या वन वीक तक लेते हैं तो ही उसका असर हमको देखने को मिलता है। तो ये थे पूज्य पंडित pradeep Mishra द्वारा बताया गया उपाय। आपको कैसा लगा करके ज़रूर बताइएगा। उपाय करने से आपके स्वास्थ्य में फ़ायदा होता है तो कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिख दीजिएगा। फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।